दोस्तों दोस्तों अगर आप Bihar B.Ed DELED की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ सामाजिक अध्ययन के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन जो आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। एक रिक्वेस्ट है, आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि इस तरह के अपडेट आपको पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो देखिए यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन जो है वो हीराकुंड प्रोजेक्ट किस नदी पर है? तो हीराकुंड प्रोजेक्ट जो है यह किस नदी पर स्थित है? हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, भागीरथी, महानदी, कृष्णा नदी, चंबल नदी। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो होने वाला है वो महानदी पर स्थित है। हीराकुंड प्रोजेक्ट जो है यह किस नदी पर स्थित है? तो महानदी पर स्थित है। दोस्तों आपसे मैं उम्मीद करता हूँ कि आप हमें जो है ये हीराकुंड बांध जो है प्रोजेक्ट ये किस राज्य में स्थित है आप हमें कमेंट करके बताएं, ज़रूर बताएं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, मध्यरात्रि के सूर्य का देश किस देश को कहा जाता है? तो मध्यरात्रि के सूर्य का देश जो है किस देश को कहा जाता है? नॉर्वे, जापान, ऑस्ट्रेलिया या स्वीडन। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मध्यरात्रि के सूर्य का देश कहा जाता है नॉर्वे को। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने किसके द्वारा की गई थी? तो सत्य शोधक समाज की स्थापना जो है इनमें से स्वामी विवेकानंद, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ज्योतिबा फूले या महात्मा गांधी ने किया था। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट जो आंसर होने वाला है वो हमारा ज्योतिबा फूले होने वाला है। ठीक है, तो सत्य शोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फूले ने किया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। पुनः वेदों की ओर चलो यह नारा किसने दिया था? दयानंद सरस्वती, रामकृष्ण परमहंस, केशव चंद्र सेन, बाल गंगाधर तिलक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए? पुनः वेदों की ओर लौटो को नारा किसने दिया था? तो दयानंद सरस्वती ने दिया था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? कैन, मुंडक या कौशिकी या ऐतरेय उपनिषद से लिया गया है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो मुंडक उपनिषद से लिया गया है। सत्यमेव जयते जो है यह मुंडक उपनिषद से लिया गया है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। हर्षवर्धन के समय कौन भारत आया था? तो हर्षवर्धन के समय जो है इनमें से कौन भारत आया था? इत्सिंग, मेगास्थनीज, फाहियान या मेगा सॉरी हुएनसांग। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हुएनसांग भारत आया था। हर्षवर्धन के समय जो है वो भारत कौन आया था? हुएनसांग आया था। दोस्तों हर्षवर्धन के समय जो है हुएनसांग भारत आया था, यह किस ईस्वी में आया था, कब आया था? ठीक है, तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और यह कहाँ पर आया था ये भी हमें कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? कुंडलग्राम, कपिलवस्तु, नालंदा या पाटलिपुत्र? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो महावीर स्वामी का जन्म जो हुआ था यह कुंडलग्राम ग्राम वैशाली में हुआ था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। महात्मा बुद्ध ने कहाँ महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था? तो महात्मा बुद्ध ने जो है कहाँ पर महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था, अर्थात उनकी मृत्यु कहाँ पर हुई थी? ठीक है, तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? देखिए काशी, कुशीनगर, कौशाम्बी, बोधगया, चार ऑप्शन है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कुशीनगर देवरिया उत्तर प्रदेश में पड़ता है। ठीक है, उत्तर प्रदेश में पड़ता है, यूपी में पड़ता है यह कुशीनगर। दोस्तों महात्मा बुद्ध की जो मृत्यु हुई थी वो कब हुई थी, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। ठीक है, कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएं कि महात्मा बुद्ध की मृत्यु कब हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। 1912 ईस्वी में बिहार में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो 1912 ईस्वी में जो है भारतीय राष्ट्र कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ था? गया, पटना, सहर सहसराम या मधुबनी में। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 1912 में बिहार में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन जो हुआ था वो पटना में हुआ था। ठीक है, कब हुआ था? तो 1912 में हुआ था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। मैथिली भाषा को भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में किस वर्ष सम्मिलित किया गया था? 2001, 2002, 2003 या 2004 में। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो मैथिली भाषा को जो है भारतीय संविधान में या जोड़ा गया था 2003 ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ था, तो कहाँ पे हुआ था? सिखों के जो दसवें गुरु जो थे और अंतिम गुरु जो गोविंद गुरु गोविंद सिंह जो थे उनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया, अमृतसर, लाहौर, पानीपत या फिर पटना में। तो बताइए इसका राइट आंसर। तो गुरु गोविंद सिंह का जन्म जो हुआ था वो बिहार राज्य के पटना पटना में हुआ था। ठीक है, बिहार राज्य के पटना में हुआ था। और कब हुआ था तो आप हमें ये कमेंट करके ज़रूर बताइए कि गुरु गोविंद सिंह का जन्म जो है यह कब हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सासाराम में किसका मकबरा है? सासाराम जो है बिहार, या यहाँ पर किसका मकबरा है? हुमायूं का, शेरशाह का, जहांगीर का, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो यह शेरशाह का मकबरा है। ठीक है, सासाराम बिहार में जो है यह शेरशाह का मकबरा स्थित है। और ग्रैंड ट्रंक रोड का जो मरम्मत करवाया था वो शेरशाह ने ही करवाया था। ये बिहार राज्य से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? जो अठारह सौ सत्तावन का जो भारत में पहला विद्रोह हुआ था तो उस समय भारत का वायसराय कौन था? Lord Amherst, Lord Canning, Lord Curzon या अर्ल ऑफ डलहौजी। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल जो था वो लॉर्ड कैनिंग था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व मानवाधिकार दिवस जो है किस तिथि को मनाया जाता है? हमारे पास चार ऑप्शन है, तीस जनवरी, ग्यारह जुलाई, एक दिसंबर या दस दिसंबर को। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो विश्व मानवाधिकार जो है वो दस दिसंबर को मनाया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। सर्वप्रथम त्रिस्तरीय पंचायती राज किस राज्य में अपनाया गया? तो सर्वप्रथम जो है पंचायती राज जो है बिहार में, उत्तर प्रदेश, ये मध्य प्रदेश, राजस्थान। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान। ठीक है, और ये किस जिले में अपनाया गया था आप हमें कमेंट करके बताएं। ठीक है, सर्वप्रथम त्रिस्तरीय त्रिस्तरीय पंचायती राज और कब अपनाया गया था ये भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? वैशाली, चंपा, गिरिव्रज या पाटलिपुत्र? तो बताइए मगध की प्रथम राजधानी जो थी वो कौन सी थी? तो मगध की प्रथम राजधानी थी गिरिव्रज थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अशोक के समय में कौन सी बौद्ध संगीति हुई थी? तो अशोक जो था शासक उस टाइम जो था बौद्ध की कौन सी संगीति हुई थी? पहली, दूसरी, तीसरी या फिर चौथी? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए इसके लिए एक ट्रिक है, आजा आजा काला शोक कनिष्क। ठीक है, आजा काला, आजा काला शोक और कनिष्क। देखिए यहाँ पे जो पहला जो बौद्ध संगीत हुआ था वो अजातशत्रु के काल में हुआ था, दूसरा जो हुआ था काला शोक के, तीसरा अशोक के शासनकाल में, और चौथा जो हुआ था कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। तो हमसे यहाँ पे पूछा जा रहा है कि अशोक के समय कौन सा बौद्ध संगीति हुआ था? तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीसरा हो जाएगा। इसका ट्रिक जो है आजा काला शोक कनिष्क। जब बौद्ध संगीति हो रहा था उस टाइम जो है ये उनके अध्यक्ष थे। ठीक है, अध्यक्ष थे आजा काला शोक कनिष्क। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीसरा था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। संविधान सभा के सभापति कौन थे? तो संविधान सभा के सभापति कौन थे? Jawaharlal Nehru, A K M Munshi, doctor Bhimrao Ambedkar, doctor Rajendra Prasad. तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो संविधान सभा के सभापति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। संविधान प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए सच्चिदानंद सिन्हा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, मौलाना अबुल कलाम आजाद। तो संविधान प्रारूप समिति के अध्यक्ष जो थे वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है। देखिए उन्नीस सौ दो ईस्वी में सिताब उन्नीस सौ दो ईस्वी में सिताब दरिया बिहार में किसका जन्म हुआ? तो बताइए इसका राइट आंसर। देखिए जयप्रकाश नारायण, कर्पूरी ठाकुर, रामधारी सिंह दिनकर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ये सारे ऑप्शन जो दिए गए ये सारे बिहार के ही लाल हैं। जयप्रकाश नारायण, कर्पूरी ठाकुर, रामधारी सिंह दिनकर और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारत देखिए यहाँ पे जो हमारा जो पहला जो 1902 ईस्वी में सिताब दिया बिहार में जो जिसका जन्म हुआ था वो जयप्रकाश नारायण थे, ठीक है। और दोस्तों हमारे पास यहाँ पे जो है ऑप्शन में दिया गया है और डी, तो ये भारत के प्रथम जो है वो राष्ट्रपति बने थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड को। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।